देखिए डिटी एज है इस डिटी एज को होल में डालेंगे ठीक है अभी उसको प्रिप्रेशन कर रहा है प्रिप्रेशन करने के बाद होल में डालेंगे उसके बाद एक स्बॉशुर दालेंगे ठीक है थिच में क्या कि अपका ओज का जो नॉन इंटिक स्टो रहा है रहा है होल के बाटम क्मप तक इसको दालेंगे ठीक है और इसके बाद हम ओल में एक्सप्रसू डलते हैं उदर एक्सप्रसू डलना चलू किया हाँ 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 मार रहा है क्या हो देखिए जा रहा है देखिए इसको ओल के बाटम तक हम बेजेंगे ऐसे सभी होल का ऐसे सभी होल में देखिए यह होल में प्रैमिंग करके हम रख दिये प्रैमिंग मतलब टिटी एच और वुस्टर को होल के अंदर डाल दिया है अब देखिए यहां पर डाल दिया है और यह नीचे ना चला जा इसके इसको पथर से बांध के रख दिया है और यह देखिए हम बता रही है आई अच्छा हूं आप देखिए यह जो साइट्मिक्स इमलसन है इसका यह पाइप है उधर में टुक खड़ा है देखिए पंट इसे पाइप आया है यह पाइप से देखिए अब दिखाना हम को हां मैंनिंग के बच्चों को बताना है चलू करो अब देखिए यह बल्क बिर रहा है बल्क मतलब एक्सपोस्ट्यू है साइट्मिक्स इमलसन है हम इमलसन के बारे में आप लोग को सुबह में बताए थे ठी अट्याइए ठीक है उसके बाद इसका क्नेक्शन करेंगे फ़े एक होल में बहुत इस दूसरे होल में एक्स परस्यू चैर्जिंग किया जा रहा है कि आवा जा रहा है आवा जाने से समझा रहा है कि बारूत जो हमारा बल जो है जा रहा है दिख रहा है ठीक है ऐसा सब उनको चादिंग करें